Hello everyone, welcome to WiFi Study which a part of Unacademy group. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं वर्तमान में लॉन्च किए गए सभी Mobile Apps जो कि सभी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। देखिए अलग अलग राज्य सरकार द्वारा या केंद्र सरकार द्वारा या फिर किसी के द्वारा भी जितने भी मोबाइल ऐप लॉन्च किए गए हैं ये क्वेश्चन बन सकते हैं एग्जाम में। ठीक है, तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर देना और अपने दोस्तों को और ग्रुप में शेयर जरूर करिएगा। बाकी दोस्तों अगर आपने टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया तो टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि इस वीडियो की पीडीएफ और सारी पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाती है। और वीडियो के लिंक जो कि मेरी स्पेशल क्लासेज होती है दोस्तों दिन में ढाई बजे और रात में ग्यारह बजे Unacademy पर, वो भी आपको मिल जाती है Unacademy के टेलीग्राम पर। तो इस पर Saurabh Malik ऑफिशियल नाम से ज्वाइन है, आ, कर ले कर लीजिएगा। बाकी प्लस सब्सक्रिप्शन के बेनिफिट है दोस्तों, लाइव क्लासेस, स्ट्रक्चर्ड कोर्स मिलेगा, वीकली टेस्ट, अनलिमिटेड एक्सेस और भी सारे बेनिफिट मिल जाते हैं जब भी आप Unacademy पर दोस्तों सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करते हैं। सब्सक्रिप्शन आपको सभी कैटेगरीज में जब भी ज्वाइन करने हैं तो स्टडी टेन कोड अप्लाई करना है, S T D Y one zero without any space. बाकी मार्च ऑफर चल रहा है दोस्तों, जिसमें आपको कुछ एडिशनल मंथ का सब्सक्रिप्शन मिल जाता है और मार्च ऑफर के लिए भी आप लोगों को स्टडी टेन कोड का यूज करना है। गवर्नमेंट एग्जाम Scholarship Test 2.0 दोस्तों आ गया है, जिसमें आप लोग हंड्रेड परसेंट स्कॉलरशिप जीत सकते हैं और भी बहुत सारे बेनिफिट हैं। इसमें आप लोग टाइमिंग देख लीजिएगा बैंक, SSC और railway में, और इसमें एनरोल कर सकते हैं क्यूआर कोड के थ्रू भी आप लोग। सफलता बैच और यूनिकोड बैच दोस्तों 16 मार्च से शुरू हो रहे हैं। इसमें आप स्टडी टेन कोड अप्लाई कर सकते हैं। आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में भी आप लोग स्टडी टेन कोड अप्लाई करके ज्वाइन कर सकते हैं। ये सारे टेस्ट फ्री ऑफ कॉस्ट है SSC कैटेगरी में, आप इनको देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को, प्लीज़ पूरा एंड तक देखिएगा। दोस्तों आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन है, किस राज्य की सरकार ने देश का पहला स्मार्टफोन आधारित ई वोटिंग ऐप विकसित किया है? तो अगर आपको क्वेश्चन का आंसर पता होगा दोस्तों नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी होगा, तेलंगाना राज्य ने। तो C is the right answer. अगला क्वेश्चन है, गरुड़ ऐप को किसे आ, किसने लॉन्च किया है, ये आप लोगों को बताना है। तो गरुड़ ऐप को लॉन्च किया है दोस्तों भारतीय निर्वाचन आयोग ने। इस क्वेश्चन का सही आंसर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया। दोस्तों बात आई यहाँ पे इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की, तो इसकी स्थापना कब हुई थी ये कौन बताएगा? देखिए स्थापना हुई थी 25 जनवरी 1950 में, ठीक है। और यहाँ पे अगर मैं बात करूँ दोस्तों राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया जाता है, तो बिल्कुल 25 जनवरी को ही राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाता है, ठीक है। ये सारी चीज़ें आप लोगों को याद रखनी है। दोस्तों हाल ही में वाई ब्रेक ऐप किस मंत्रालय द्वारा लॉन्च किया गया है? दोस्तों ये लॉन्च किया गया है 29 अगस्त 2021 में आयुष मंत्रालय द्वारा, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा। तो ये आप लोगों को याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में हाल ही में किसके द्वारा ई गोपाला ऐप लॉन्च किया गया है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा?
राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड के द्वारा। ठीक है, तो राइट आंसर आपका यहाँ पर हो जाएगा बी। देखिए हाल ही में पशुपालन किसानों की सहायता में राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड यानी कि एनडीडीबी द्वारा विकसित ई गोपाला ऐप पोर्टल लॉन्च किया गया है। दोस्तों बात आई है एनडीडीबी की, यानी कि नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड की। इसकी स्थापना हुई थी 1965 में। ये भी आपसे पूछा जा सकता है और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है, तो याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में किस मंत्रालय के द्वारा नदी को जानो ऐप लॉन्च किया गया है? तो नदी को जानो दोस्तों शिक्षा मंत्रालय द्वारा ऐप लॉन्च किया गया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, किस देश में स्थित भारतीय उच्चायोग के इंदिरा गांधी सांस्कृतिक केंद्र ने संस्कृत सिखाने वाले ऐप लिटिल गुरु का शुभारंभ किया है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बांग्लादेश ने, यानी कि राइट आंसर इज डी. ठीक है दोस्तों, भारत का स्वदेशी डिजिटल ऐप भीम यूपीआई को पहली बार किस देश में लॉन्च किया गया? दोस्तों ये लॉन्च किया गया है भूटान में। ठीक है, देखिए भीम यानी भीम की तो फुल फॉर्म क्या होती है दोस्तों, क्या होती है? भारत इंटरफेस फॉर मनी, और यूपीआई की होती है यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस। और ये लॉन्च हुआ था दोस्तों, भीम यूपीआई लॉन्च हुआ था 30 दिसंबर 2016 में। ठीक है, तो 2016 में हुआ था 30 दिसंबर को, ये आप लोगों को याद रखना है। ठीक है, लॉन्च किया गया था नरेंद्र मोदी जी द्वारा। अगला क्वेश्चन आता है, आरोग्य सेतु ऐप के वर्तमान ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो ये है दोस्तों अभिनेता अजय देवगन। ठीक है, अजय देवगन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या कहता है दोस्तों, हाल ही में किस कंपनी द्वारा प्रगति मोबाइल ऐप लॉन्च किया गया? तो प्रगति मोबाइल ऐप लॉन्च किया गया है किसके द्वारा? एलआईसी द्वारा। ठीक है, एलआईसी के द्वारा, life insurance corporation of India के द्वारा। <coughs> सॉरी सॉरी गाइस, तो एलआईसी के द्वारा लॉन्च किया गया है। एलआईसी की अगर मैं बात करूँ दोस्तों, स्थापना हुई थी 1 सितंबर 1956 में। ठीक है, फर्स्ट सितंबर 1956 में स्थापना हुई थी। तो ये पॉइंट भी आप लोग याद रख सकते हैं। शिक्षा पर्व 2021 के उद्घाटन सत्र के दौरान किसने विद्यांजलि पोर्टल को लॉन्च किया है?
तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों आपका नरेंद्र मोदी हो जाएगा, यानी कि C is the right answer. ठीक है, अगला क्वेश्चन क्या कहता है, हाल ही में किसने प्राण पोर्टल को लॉन्च किया है? तो प्राण पोर्टल को लॉन्च दोस्तों भूपेंद्र यादव ने किया है। ठीक है, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कहता है कि फिट इंडिया मोबाइल ऐप को किसने लॉन्च किया है? तो फिट इंडिया मोबाइल ऐप को लॉन्च किया है अनुराग सिंह ठाकुर ने। ठीक है, Anurag Singh Thakur is the right answer. अगला क्वेश्चन आता है, वुमेन विल वेब पोर्टल किस कंपनी द्वारा लॉन्च किया गया? तो गाइज इस क्वेश्चन का राइट आंसर गूगल हो जाएगा। ठीक है, गूगल की स्थापना आप सभी को पता ही है कब हुई थी, 1998 में हुई थी दोस्तों। ठीक है, चले नेक्स्ट क्वेश्चन आता है दोस्तों, श्रम पोर्टल किस मंत्रालय के द्वारा लॉन्च किया गया है? दोस्तों ये किया गया है आ, आपका Ministry of Labour and Employment, श्रम और रोजगार मंत्रालय द्वारा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका बी हो जाएगा। ठीक है जी, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, माई ई हॉट पोर्टल को किस कंपनी ने लॉन्च किया है? तो मेरे प्यारे दोस्तों एच सी एल फाउंडेशन इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन कहता है कि केंद्र सरकार ने किसानों की खेती और फसल से जुड़ी जानकारी मुहैया कराने के लिए किस नाम से डिजिटल प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा किसान साथी। ठीक है, B is the right answer. अगला क्वेश्चन है, कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर किस राज्य या यूटी की सरकार ने प्रूफ ऐप को लॉन्च किया है? दोस्तों ये लॉन्च किया है जम्मू कश्मीर में, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी। देखिए प्रूफ की फुल फॉर्म भी है एक, तो फुल फॉर्म क्या है? Photographic record of on site facility. ठीक है, ये भी आप लोग याद रख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने ई नगर मोबाइल ऐप को लॉन्च किया है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर गुजरात हो जाएगा। ठीक है जी, अगला क्वेश्चन, पीएम दक्ष पोर्टल और मोबाइल ऐप किस मंत्रालय ने लॉन्च किया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? सामाजिक न्याय मंत्रालय। ठीक है, A is the right answer. Next question आता है, भूकंप अलर्ट ऐप लॉन्च करने वाला देश का पहला राज्य कौन बना है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा उत्तराखंड, यानी कि C is the right answer. अगला क्वेश्चन आता है, डिजिटल पेमेंट भुगतान प्लेटफॉर्म ई रूपी को किसने लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया गया है नरेंद्र मोदी जी द्वारा। ठीक है, यानी कि C is the right answer.
कौन सा ऐप 50 मिलियन डाउनलोड तक पहुंचने वाला दुनिया का सबसे तेज ऐप बन गया है? तो ये ऐप दोस्तों आरोग्य सेतु बन गया था। ठीक है, यहाँ पर राइट आंसर सी हो जाएगा। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, किस राज्य सरकार ने you rise portal को लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया गया है बी यानी कि उत्तर प्रदेश। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने मो, मो विद्युत पोर्टल को शुरू किया है? तो यहाँ पर राइट आंसर दोस्तों उड़ीसा हो जाएगा, यानी कि B is the right answer. Next question आता है, मछुआरों के लिए किसने मत्स्य सेतु ऐप को लॉन्च किया है? तो यहाँ पर राइट आंसर दोस्तों क्या हो जाएगा? Giriraj Singh is the right answer. Question आता है, हाल ही में किस मंत्रालय ने नमस्ते योग मोबाइल ऐप को लॉन्च किया? तो ये किया है दोस्तों आयुष मंत्रालय ने। ठीक है, तो यहाँ पर राइट आंसर सी हो जाएगा। देखिए क्वेश्चन है, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने हिट कोविड ऐप को लॉन्च किया है? तो हिट कोविड ऐप को लॉन्च करने वाला राज्य दोस्तों बिहार है। क्वेश्चन आता है, दोस्त फॉर लाइफ मोबाइल ऐप को हाल ही में किसने लॉन्च किया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा सीबीएसई ने, यानी कि सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन है, मानसिक स्वास्थ्य के लिए गाइड करने के लिए के लिहाज से ऐप मानस को किसने लॉन्च किया है? तो गाइज इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा कृष्णा स्वामी विजय राघवन ने, यानी कि राइट आंसर हो जाएगा सी। और इसकी फुल फॉर्म होती है दोस्तों mental health health and normalcy automation system. ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रख सकते हैं। क्वेश्चन आता है, मेरा राशन मोबाइल ऐप किस मंत्रालय द्वारा लॉन्च किया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ministry of customer affair, food and public distribution, यानी कि डी राइट आंसर होगा दोस्तों। ठीक है, क्वेश्चन आता है, किस केंद्र शासित प्रदेश में कार्बन वॉच नामक मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर चंडीगढ़ हो जाएगा, ये भी आप लोगों को याद रखना है। किस राज्य सरकार ने किसानों के लिए सेचा समाधान मोबाइल ऐप को लॉन्च किया है? तो ये क्या है दोस्तों उड़ीसा सरकार ने, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर बी हो जाएगा। अभिनेता सोनू सूद ने श्रमिकों की मदद हेतु कौन सा ऐप लॉन्च किया है? तो प्रवासी रोजगार ऐप, इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर होगा। ठीक है, क्वेश्चन आता है, स्नैकपीडिया नामक मोबाइल ऐप को किस राज्य में लॉन्च किया गया है? देखिए ये लॉन्च किया गया दोस्तों केरल राज्य द्वारा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट है, किस राज्य की सरकार ने जन सहायक आपका सहायक ऐप लॉन्च किया है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, हरियाणा सरकार द्वारा। ठीक है, तो चलिए, और देखिए गाइज एक बहुत ही अच्छा फीचर जो कि Unacademy पर आपको मिल जाता है, जहां पे आप रिपोर्ट कर सकते हैं कोई भी inappropriate content in the video. मतलब वीडियो में आपको कुछ भी ऐसा लगता है जो कि स्टडी से रिलेटेड नहीं था, तो आप उसको रिपोर्ट करके अपना प्राइज़ विन कर सकते हैं। ठीक है, नीचे ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक फॉर्म मिल जाएगा जिसमें आप ये चीज़ें भेज के, और जो सबसे पहले भेजेगा उसको प्राइज़ मिलेगा। ठीक है, बाकी thank you so much guys, channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, पीडीएफ भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, बेल आइकन को ऑन रखिए और वीडियो को लाइक और शेयर करना भूलिएगा मत। ठीक है, और देखिए Unacademy पर मेरी दो स्पेशल क्लासेस हो रही है, इसके बारे में मैं बता देता हूँ। एक तो दिन में होती है दोस्तों ढाई बजे, ठीक है, और एक होती है रात को ग्यारह बजे। दोनों ही इंपॉर्टेंट है और दोनों क्लासेस को आप कैसे देख पाओगे, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरी प्रोफाइल का लिंक आपको मिल जाएगा, Unacademy प्रोफाइल का लिंक, उस पर क्लिक करना है, फॉलो कर लेना है और फॉलो करते ही आपके पास notifications आने स्टार्ट हो जाए हो जाएंगे। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.